वाह, मतलब कमाल है वाकई में। बहुत ज्यादा दम चाहिए, इतना ज्यादा कॉन्फिडेंस चाहिए कि इस तरीके की मूवी को रिलीज किया जाए। मतलब ये Bollywood के अंदर ही गट्स हो सकते हैं कि भाई साहब वो ऐसी मूवी को ऑडियंस के बीच में लेके आए ताकि ऑडियंस उसको भरपूर गालियां दे सके। तो आज की इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं Ruslaan मूवी के बारे में। तकरीबन दो घंटे इसकी लेंथ है। अब आपको दो घंटे तक आपके सर में दर्द करवाइए या फिर शायद आप दो घंटे के बीच में आप सो भी सकते हो और बहुत बढ़िया नींद आ सकती है। मेरे साथ दूसरे वाला वाक्य हुआ। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम बात कर लेते हैं मिस मूवी की जो कहानी है उसमें हमें क्या देखने को मिलने वाला है। जैसे कि Bollywood की हमेशा से घिसी पिटी सोच रही है, उसकी वैसी ही कहानी रही है। भाई साहब इसमें क्या देखने को मिलेगा कि एक आतंकवादी है, उसका बेटा जो है अब वो अपने आप को बड़ा देशभक्त साबित करने में लगा हुआ है। ऑब्वियसली Bollywood की जैसे हमेशा एक सोच जो रहती है ना, वो कभी भी राष्ट्रवाद को सही ढंग से प्रमोट करता ही नहीं है। वो एक नकली तरीके से, मतलब ऐसे दिखाएगा कि दिखावा है राष्ट्रवाद, फेक है राष्ट्रवाद, एक इस वे में लोगों के सामने रिप्रेजेंट करता है राष्ट्रवाद को, पेट्रोइज्म को। तभी भी आप कोई भी मूवी देख लीजिए। अभी हाल ही में जैसे मैंने ओटीटी के प्लेटफॉर्म पर, अमेज़न के ओटीटी के प्लेटफॉर्म पर मैंने योद्धा मूवी देखी, वो राष्ट्रवाद पर थी। उसके अंदर हमें जब भी कोई भी उसमें एक्शन नहीं आया, कोई भी सीन हमें देखने को मिल रहा था, कोई गूजबम्प नहीं आ रहा था। सेम फीलिंग इस मूवी में है, कोई गूजबम्प नहीं आने वाला। भाई साहब एक व्यक्ति है जो अपने आप को पेट्रोइज्म, मतलब बहुत बड़ा राष्ट्रवाद, एक तरीके से अपने आप को देशभक्त साबित करने पर लगा हुआ है, अपने आप अपने माथे पे जो कलंक है कि तू आतंकवादी का बेटा है वो मिटाने के लिए लगा हुआ है। कहीं पर भी ऐसा फीलिंग नहीं आई कि वाकई में वो जेन्युइन मेहनत कर रहा है या फिर ये बहुत बड़ी चीज है उसके लिए, वो एक इमोशनल या फिर एक तरीके से उसकी आंखों में एक आग कि भाई साहब मैं तो साबित करके ही रहूंगा, फेस पे वो एक्सप्रेशन कहीं पर भी नजर नहीं आते। और जब मैं इसको थिएटर में देखने गया तो वहां पर मतलब इतनी कोई ज्यादा ऑडियंस तो थी नहीं, बहुत कम लिमिटेड ऑडियंस थी, सीटें खाली पड़ी थी। बस इसको जब देख रहा था लिटरली मेरी आंख लग गई। मतलब सोच कर देखो किस हद तक इन्होंने इसको बोर बनाने की कोशिश की है, या बोरियत भरी ये मूवी है। तो सोच कर देखो यार, आप मूवी के अंदर सो रहे हो और सोचो आप खाली बैठे हो फिर भी नींद आ जाए, लेकिन आपके सामने मूवी चल रही है जिसके लिए आपने पैसे दिए हैं, बावजूद इसके आपको नींद आ रही है। मेरी लिटरली यार आंख लग गई इस मूवी को देखने का। इतनी मतलब सच में यार इतनी बेकार तरीके से मूवी बनाई गई है, ना कोई स्क्रीन प्ले ढंग का है, ना कोई इसके अंदर एक्शन ढंग के हैं। वही एक्शन जो है आपके, मैंने कि बड़े मियाँ छोटे मियाँ के अंदर जैसे मैंने देखे थे कि बस कैमरे को कभी ऊपर कभी नीचे कभी दाएं कभी बाएं बस घुमा दो, बस हाँ आपके सामने एक्शन बन के आ जाएंगे। और एक पैटर्न जो Bollywood हमेशा सेम रिपीट करता है कि भाई साहब एक बहुत बढ़िया एक एजेंट है या फिर ऑफिसर है, सोल्जर है, वो अपने सीनियर्स की बात नहीं मानता है, वो ऑर्डर्स को फॉलो नहीं करता है। मतलब <laughs> कितनी बार ये सेम चीजें हमें देखने को मिल रही हैं और वाकई में ये सब चीजें ये दिखा रहे हैं कि ऐसा होता होगा, ऐसा कुछ नहीं हो रहा। तो यहाँ पर वही सेम पैटर्न हमें रिपीट होता हुआ मिलता है। मूवी को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए इसमें सरप्राइज डाले गए हैं, ट्विस्ट डाले गए हैं। ऑब्वियसली वो इतने बढ़िया ट्विस्ट होते हैं जिसमें हम इस मूवी में इस तरीके से खोए होते हैं कि हमें घंटा फर्क नहीं पड़ता भाई साहब वो ट्विस्ट क्या है। और एक नहीं बल्कि दो ट्विस्ट हैं। फर्स्ट ट्विस्ट जो है, ट्विस्ट ट्विस्ट फर्स्ट जो पहला सरप्राइज या ट्विस्ट या मोड़ जिसको आप कहेंगे कि जो मूवी एंड होने वाली होती है लगभग थोड़ा सा उससे पहले आपको दिखाया जाता है कि भाई एक्चुअल में विलन कौन है। और वहां पर एक इमोशनल कर देने वाला एक सीन ये बनाते हैं, वैसे डायलॉग मारते हैं, पर उसका कोई भी लॉजिक नहीं बनता यार। आप उससे कन्विंस कहीं से भी नहीं होने वाले। आपको विलन से कोई फर्क नहीं पड़ रहा यार, क्योंकि आपको बस लगेगी यार ये जल्दी से खत्म होए, हम बाहर निकले बस इससे। अब ऑब्वियसली कहीं कहेंगे कि यार आप पहले उठ के क्यों नहीं आए, तो यार भाई साहब पैसे दे रखे थे तो थोड़ा बहुत तो इसको झेलू ना। और जो सेकंड नंबर का जो ट्विस्ट है वो ये कि भाई साहब इसमें एक जब एंडिंग होती है तो होता है ना कि post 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 scene post scene मतलब कि बाद में क्या होने वाला है या फिर इसके बाद कोई नया पार्ट इसका आएगा कि नहीं आएगा, तो ऐसा ही कुछ इसके अंदर हुआ। इसमें सुनील शेट्टी जो है वो यहाँ पर नजर आते हैं और मतलब कोई स्पॉइलर नहीं है, स्पॉइलर भी है तो भी क्या ही फर्क पड़ता है यार, क्या क्या कर लोगे इस मूवी में ऐसे कुछ तुम्हें बहुत बढ़िया चीज देखने को मिले नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं देखने को मिलने वाला। तो यहाँ पर लास्ट में जो हमें देखने को मिल रहा है कि यार हाँ भाई इसमें एक और नया पार्ट आ सकता है। भाई साहब मत लाना यार, सच में हाथ जोड़ रहा हूं इस मूवी के मेकर से, इसका सेकंड पार्ट मत लाना। कोई समझदार इंसान अपने पास बैठाओ जो जनता, जो ऑडियंस है उनकी राय को समझकर, उनकी राय सुनकर वो समझदार इंसान जो है इस मूवी के मेकर्स को समझाए कि जनता क्या चाहती है, ऑडियंस कैसा रिएक्ट कर रही है इस मूवी के ऊपर। क्योंकि इनके जो इस मूवी के जो मेकर्स हैं मुझे नहीं लगता उसके पास कोई, आ, कोई दिमाग है, क्योंकि अगर होता तो वो इस तरीके की मूवी लाते ही नहीं। मैंने जैसे कहा कि यार कोई स्क्रीन प्ले इसमें ढंग का नहीं है, कोई डायरेक्शन इसमें ढंग का नहीं है। हाँ परफॉर्मेंस थोड़ी बहुत हमें सही लग जाती है, बाकी इसके अंदर कोई ट्विस्ट, कोई कहानी, कोई स्क्रीन प्ले कुछ भी अच्छा नहीं है। बिना सर पैर की एक कहानी है, कुछ भी बनाना था इन्होंने बना के हमारे सामने रख दिया है। और कमाल है यार, वाकई में बहुत ज्यादा पैसा आ गया लोगों के पास, मतलब बहाए जा रहे हैं बिना वजह लोग, बस उसको मतलब एक तरीके से खत्म करने पे तुले हुए हैं। तो मेरी तरफ से तो देखो यार इस मूवी को मैं देना चाहूंगा वन आउट ऑफ टेन। अगर आप लोगों ने मूवी देखी है, जो मैं उम्मीद करता हूं कि अगर नहीं देखी हो तो मतलब अपनी राय रख सकते हो कि भाई आपको कैसी लगी, और जिन्होंने नहीं देखी है तो मैं तो यार फिर से कोई सजेस्ट नहीं करने वाला इस तरीके की मूवी को देखने के लिए। बाकी आपकी अपनी इच्छा है, आपको पसंद है तो आप जाके देखिए, मैं कौन होता हूं कहने वाला। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।